Fino payments bank IPO subscription खत्म हुआ है। इंपॉर्टेंट सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड डेटा, कौन से इंपॉर्टेंट डेट सब ध्यान में रखनी है, grey market price, listing day के समय क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं और आपने अप्लाई किया है या नहीं किया है, कुछ इंपॉर्टेंट डेटा जो आपको फिनो से रिलेटेड जानना चाहिए और फ्यूचर आईपीओ में भी आपको ये सब डेटा काम आएँगे, ये सब लास्ट में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं। टू टाइम्स सब्सक्राइब हुआ है, 1200 करोड़ का आईपीओ था। क्यूआईबी पोर्शन 1.65 टाइम्स है, मतलब जो बड़े इन्वेस्टर है, जैसे समझ लीजिए म्यूचुअल फंड कंपनीज है, इंश्योरेंस कंपनीज है, 1.65 टाइम्स उन्होंने सब्सक्राइब किया है। एनआईआई सब्सक्रिप्शन 0.21 है। अब एनआईआई सब्सक्रिप्शन का मतलब यहाँ पर सिंपल समझ में आ रहा है कि जो एचएनआई है या ऐसा एनआईआई जो दिखाई जा रहा है वो इस आईपीओ को लेकर बहुत ही उत्साहित नहीं है। लिस्टिंग गेन की संभावना यहाँ पर कम है। ये एक बड़ी हिंट इसी डेटा से हमको मिल जा रही है। रिटेल सब्सक्रिप्शन 5.92 टाइम्स है, मतलब रिटेल जो इन्वेस्टर्स है उन्होंने बहुत इंटरेस्ट यहाँ पर इस आईपीओ में दिखाया हुआ है। अब अगर आप retail subscription on the basis of application देखें तो 4.76 टाइम्स है। मतलब कुछ अगर एक, एक रफ एस्टिमेट करना हो तो समझ लीजिए घर से 9 एप्लीकेशन गई है तो फिर 2 एप्लीकेशन में यहाँ allotment के चांसेस है, जो कि मुझे लगता है नाइका से चांसेस ऑलमोस्ट डबल है। नाइका में वही चांसेस जो थे यहाँ पर लगभग 9 में 1 के चांसेस थे, वो चांसेस यहाँ 9 में 2 के हैं। तो वो एक चीज है और दिख भी रहा है कि चूंकि इस आईपीओ में उतना बहुत, अ, इतना बहुत उत्साहित जो थे इन्वेस्टर नहीं थे, छोटा आईपीओ था, नाइकिया से तो बहुत छोटा आईपीओ था और उसके बाद भी इतना बड़ा इसको जो है रिस्पॉन्स नहीं मिला। अब इंपॉर्टेंट डेट्स कौन से ध्यान में रखनी है, नवंबर 9 basis of allotment, link expect की जा रही है 10 तारीख को, हम शेयर कर देंगे। हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है उसके साथ आप जुड़ सकते हैं दोस्तों, वहां पर हम एनालिसिस और जो इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स हैं हम वहां पता करते ही रहते हैं। शेयर क्रेडिट 11 नवंबर और लिस्टिंग जो है 12 नवंबर को एक्सपेक्टेड है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है जो हमको ध्यान में रखने की है। क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, देखिए अभी ही जो भी जो gmp की जो भी हमने सेकेंडरी रिसर्च की है पता चल रहा है कि खराब प्राइस है, gmp पुअर है, लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है इस आईपीओ में। लेकिन मार्केट है, मार्केट कंडीशन, मार्केट कंडीशन अच्छे से अगर इसकी सुधर जाती है, gmp एक वोलेटाइल चीज है, तो उस केस में बता चेंजेस होते रहेंगे। तो बट फिलहाल अभी लग रहा है जिस दिन आईपीओ समाप्त हुआ है gmp ज्यादा दिख नहीं रही है। अगली चीज, अब बिजनेस के बारे में बात करेंगे, एंकर के बारे में बात करेंगे और ये समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले मैं एंकर लिस्ट से शुरुआत करता हूं दोस्तों। एंकर लिस्ट को मैं जनरली देखता हूं कि इन्वेस्टर्स बहुत ज्यादा इसको ipo से पहले ये चीज को नहीं देखते हैं या कम देखते हैं, बट मुझे लगता है कि ipo में इन्वेस्ट करने से पहले ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होना चाहिए। और अच्छी बात क्या है कि ipo से एक दिन पहले ये लिस्ट आ भी जाती है आपके पास, मतलब ipo की शुरुआत से एक दिन पहले। अब देखिए जैसे इसमें 29 स्कीम्स ने यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है। पांच, अगर म्यूचुअल फंड्स की बात करें, पांच म्यूचुअल फंड और 17 स्कीम ने अप्लाई किया है। यही चीज अब जैसे नाइका के बारे में मैं बताऊं, नाइका में 93 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने अप्लाई किया था और 21 बड़े-बड़े फंड हाउस ने अप्लाई किया था। तो कॉन्फिडेंस कहां बैठेगा? नाइका में ही बैठेगा। अब देखिए ये सिर्फ ipo listing gain और कुछ एक दो महीने के लिए ही मुझे लगता है इंपॉर्टेंट डेटा है। ये ऐसा भी नहीं है कि वो पांच साल दस साल के लिए डेटा है, but basic at least listing gain के जो नजरिए से ये कुछ इंपॉर्टेंट डेटा एटलीस्ट हो जाता है, मुझे लगता है, मेरे एक्सपीरियंस से मैंने ये देखा है। तो जैसे यहाँ भी Aditya Birla Sun Life, Motilal Oswal, Invesco, ITPL जो है, टाटा म्यूचुअल फंड, इन लोगों ने अप्लाई किया हुआ है। SBI life, Motilal Oswal flexi cap fund, Aditya Birla Sun Life multi cap, Fidelity, Pine Bridge, इन सब जो बड़ी जो है जो एंकर्स हैं उन्होंने अप्लाई किया हुआ है। तो है, लेकिन सभी स्कीम्स का एक बहुत ही छोटा परसेंटेज है, तो ठीक ठाक है। अब देखिए फाइन, अब ये रीजन भी है इसके। अगर आप फाइनेंशियल्स देखेंगे तो यहाँ मैं सबसे पहले आपको मैं पी रेशियो दिखा देता हूँ। पी रेशियो पिछले साल का था 220 टाइम्स, मतलब एक रुपए की अर्निंग हो रही है और उसके पीछे 220 रुपया कंपनी चार्ज कर रही है। और अभी क्वार्टर वन अगर एफ वन ट्वेंटी टू मतलब जून क्वार्टर देखें तो 360 टाइम्स। तो मुझे लग रहा है कंपनी आ, कुछ ज्यादा ही महंगी है, टेबल पर शायद पैसा उतना नहीं रखा हुआ है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो दो चीज यहाँ पर कंपनी के हिसाब से है कि अर्निंग अगर भविष्य में बढ़ती है, मतलब ये जो अर्निंग बढ़ती है तो पी रेशियो नॉर्मलाइज होगा। तो ये एक चीज है। जैसे प्राइस 220 का है, अर्निंग एक रुपए की है तो 220 समझ में आता है, लेकिन वही प्राइस 220 का हो और अर्निंग पांच रुपए की हो जाती है तो पी रेशियो 40-45 के आसपास हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, मतलब समझ में आ रहा है सस्ते में कंपनी हमको नहीं मिल रही है। अर्निंग पर शेयर नेगेटिव है, अभी थोड़ा सा पॉजिटिव की तरफ आ रहा है, ये सब चीजें हैं। प्रॉफिट्स की बात करें, लॉस लॉस 2019 में लॉस, 2020 में लॉस, 2021 में थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ, 2021 में Q1 में थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ है। इनकम ग्रो हो रही है, 46 टाइम्स ग्रो हुई है पिछले चार सालों में, बट कंपनी लॉस से प्रॉफिट की तरफ आ रही है और उसके बाद ipo में बहुत ज्यादा वैल्यूएशन मांग रही है। तो मे बी एक रीजन हो सकता है कि इन्वेस्टर्स ने यहाँ थोड़ा वेट एंड वॉच का जो अप्रोच है वो रखा है। दोस्तों उम्मीद है छोटे से वीडियो में आपको वैल्यू मिली होगी। चैनल अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद आपके कीमती समय के लिए। Thank you very much दोस्तों, धन्यवाद।